आज का ही वीडियो आपके प्रीबोट्स के लिए बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के प्रीबोट्स का पेपर लेक करने वाला हूँ आज मैं आप लोगों को बता दूगा कि भाई याप पेपर के आएगा तो हो सकता है कि ये वीडियो डिलेट हो जाए तो make sure कि जल्दी से इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दो और जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो ताकि आपका एक्जाम जब हो जब आप इसे अच्छे से कर पाएं और सबसे पहला हमारा as usual जो पेपर रहता है वो रहता है English का पेपर है तो आप लोगों को English के पेपर के अंदर क्या क्या करना है कैसा पेपर आएगा एक बात मैं आपको द्यान से बोल देता हूँ कि अगर आपने इस पेपर को देखा अगर आप इसको पूरा देखते हो तो मैं आपको guarantee के साथ में बोल सकता हूँ कि आप 80 out of 80 score करने के लिए ready हो क्यूंकि यही paper आएगा exactly यही questions आपको आपके exam के अंदर देखने को मिलेंगे तो make sure कि आप इस paper को पूरा जरूर से देखे तो बिना time waste की हम लोग जल्दी से start करते हैं अब हम लोग चलिए सीधा चलते हैं paper को solve करने में जैसा कि मैंने का कि हम लोग पहले reading section नहीं करेंगे तो इसका भी हम लोग reading section नहीं करेंगे हम लोग सके start करेंगे grammar section तो आप लोगों के writing और grammar का section है वो आप लोगों को 20 marks का देखने को मिलता है जिसमें से आप लोगों की grammar होती है वो होती है 10 marks की जिसके अंदर की आप लोगों को यहाँ पर 12 questions देखने को मिलते हैं जिनमें से कोई भी 10 attempt कर रहे होते हैं बहुत ही साथा simple paper पर आता है grammar का हम लोग इससे start करते हैं अब देखो इसके अंदर सबसे पहला question है यह है fill-in-the-blank वाला question है इसके अंदर आपको जो भी form दिए है उसको साही धंग से feel करने इसमें अब हमारा first question यहाँ पर आता है जिसके अंदर के हमें given है कि dear sir this is with reference to the committee letter of recommendation that highlight अब तो यहाँ पर यह जो word आपको given है highlight अब आपको इसको correct form बताने कि इसके अंदर क्या होगा तो सबसे पहला काम होता है कि हमें इसके अंदर identify करना होगा कि इसके अंदर tense कौन सा है तो जब आप लोग इस sentence को देखोगे तो आपको पता लगेगा इसके अंदर तो simple present tense यहाँ पर है अब जब यह simple present tense हुआ तो अब यहाँ पर हमारे पास में दो choices बनेंगी verb की ठीक है अब जो सबसे first choice है वो यह है कि यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे जो अब हमारा जो subject है वो क्या हो अगर plural तो उस case के अंदर हम लोग क्या ही उसमें लेते सिर्फ और सिर्फ बेस फॉर्म लेकिन जब आप यहाँ पर देखोगे तो हमारे जो सब्जेक्ट है वो है singular तो यहाँ पर हमारे जो correct answer हो जाएगा वो क्या हो जाएगा वो हो जाएगा एरर और करेक्शन वाला क्योशन तो यह बहुत ही सदा सिंपल होते है स्टोडेंट को इसे डर पतानी क्यों लगता है और गलत भी मैक्सिम यह होता है तो मैं आपको बताता हूँ आपको जब भी ऐसा होता आप इसको कैसे करेंगे तो सबसे फर्स्ट जो आपको इसके अंदर चेक्ड़नी है वो करनी है इसके recycling work ठीक है अब helping work अगर सही है एक और फिर उसके बाद में आपको इसके चेक करनी है varf और तो अगर वो भी सही है तो फिर आपको इहां पर चेक करना होगा इसका preposition तो अब फिर उसके बाद में भी अगर गलत है तो भीया इसका फिर क्योशन ही गलत है ऐसा ही होता है क्योंकि manually क्या होता है कि इन 3-4 चीज़ों के अंदर ही error होता है फिर उसके अलाओ कुछ भी नहीं होता तो अब हम लोग इस question को देखना है, अब यह question है कि this delightful recipe must be keep your hunger panks at the bay with its baked spice and oriental flavor तो अब यहाँ पर हमें निकालना है कि इसके अंदर क्या error होगा, तो अब देखो यहाँ पर इसके अंदर simple सा क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर आप जब इसको देखोगी तो आपको यहाँ पर दीखेगा must, अब आपको पता होना चाहिए कि must हम लोग कहाँ पर use में लेते हैं जहाँ पर हमें क्या करना हो, किसी को order देना हो, या फिर हम लोग किसी का, हमारे ने confirm है कि भाई, तुझी यह करना ऐसा होना ही चाहिए, तो उस case के अंदर हम लोग क्या करते हैं, must को use में लेते हैं, अब देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर किसी को order या फिर ऐसा कुछ compulsory आपना opinion दे रहे हो, तो जब कभी भी हम हमारा opinion देते हैं, तो उस case के अंदर हम लोग क्या use में लेते हैं, must नहीं लेते हैं, हम लोग बोलते हैं will, कि ऐसा हो जाए, कि यहाँ पर हम लोग क्या बोल रहे हैं, तुम्हारी ये जो recipe हो तो अच्छी है, लेकिन अगर तुम ऐसा करो कि मेरे opinion में तो वो अच्छा रहेगा तो इसलिए हम लोग must को हटा करके यहाँ पर will use में लेंगे और विर हो जाएगा इसका correction must हो जाएगा इसके अंदर error फिर इसके बाद में हम लोग चलते हैं next question के तरफ जो की होते हैं हमारे direct से indirect के अंदर अब मेरे को इनका concept समझवें नहीं आता कि यह बनाये क्यों था क्योंकि honestly बात है कि यह sentence दियाओ फिर आप इसको अपने conversation के अंदर लिखे रहे हो क्यों लिखना भई हम नहीं लिखना चाहते हैं पर यह नहीं समझते हैं हमें पढ़ने के लिए करना ही पढ़ेगा बच्चों फ्रस्टेशन बहुत हो जाती है लेकिन पढ़ना पढ़ेगा अब इसके अंदर कहा गया है कि अभिला आश एंड निहा had a conversation with the arguments of निहा डांस academy और आपको report करना है जो अभिला आश का question है उसका वो यह है कि is your best friend helping you in this venture कि भी यह तुमारा जो best friend है वो इस venture के अंदर तुमारी help कर रहा है या नहीं तो अब हम लोग step by step करेंगे तो देखो ध्यान से मेरे साथ में करना आपको हर एक चीज इसके अंदर अच्छे से समझ में आने वाली है तो अब देखो यहाँ पर ध्यान से देखो तुमारा दोस्त help करेगा तो हम लोग इसको कैसे करेंगे ask neha that आएगा और फिर इसके बाद में हम लोग लिखेंगे कि if या फिर हम लोग लिखेंगे weather अब हमने यह क्यों लिखा है कि क्या तुम्हारा मतलब समझ रहे हो कि क्या वो help करेगा तो हम लोग इसको इसको start करेंगे if यहाँ पर your जो है उसको हम लोग convert कर देंगे हर के अंदर ठीक है यहाँ पर यह जो your है हमने इसको convert किया है हर के अंदर क्योंकि यहाँ पर है point of view क्योंकि हमें इसके अंदर point of view उसका change करना होगा, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, your को हर के अंदर change करेंगे, your best friend helping, अब देगो यहाँ पर यह जो वर्ब है, आपको इसको change करना होगा, क्योंकि यह तो यहाँ पर simple present के अंदर, लेकिन आपको इसको convert करना होगा, past के अंदर, तो आप लोग यहाँ पर इसको क लोग कानवर्ट कर देंगे देट के अंदर और यहां पर इस तरीके से हमारे क्योशन यहां पर खतम होता है देन फिर इसके बाद में हम लोग चलते हैं next question की तरफ जिसके अंदर की हमें दिया हुआ है कि यहां पर भी dialogue है दो डायलोग दियो है, डायलोग बाजी बहुत ज़्यादा तगड़े वाली चल रही है, यहाँ पर शारा बोलती है, कि why did you choose to participate in this internship program, वो पुछती कि तुने इस internship program में क्यों participate किया, तो वहीं पर ही जो शबनम है वो बोलती है, I have convinced this program has the potential to enhance my abilities की, यह यह जो program है, जैसे कि आप भी करते होंगे, कि यार मेरी है जो abilities है, उसको इससे enhancement, अब देखो question उसने क्या पुछाता है, यहाँ पर जो सारा है, उसका question स्टार्ट होता है, कि why did you choose to participate, तो अब हमने question लिख लेकि हमें इसको convert करना है, तो यहाँ पर ध्यान से देखो, क्या why के अंदर कोई conversion होगा, यहा past perfect के अंदर, तो जब past perfect के अंदर convert करोगे, तो यहाँ पर देखो, sub-num है, sub-num क्या है, वो है लड़की, तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर use में लेंगे she, और फिर इसके बाद में हाँ पर जाएगा head, और फिर उसके बाद में आगे question as it is, हो जाएगा, कि she had chosen to participate, तो answer आना चाहिए, वो आना चाहिए, कोई भी नहीं है, इसके अंदर why he आरा है, तो यहाँ पर इसके अंदर correction होगा, ही के जगह पर यहाँ पर होगा, वो शी और इसका answer जो हो जाएगा, वो हो जाएगा, हमारे पास में C option, और इसके साथ में इस वीडियो को लाइक हो जाएग कि आपको इसको fill करने, तो अब हमारा question इस तरीके से है, कि a copy of lan is enclosed, and फिर आपको that, then, this में से बनाना होगा, कि may be communicated to all the team leaders for compilation, तो अब हम लोग इसको किस तरीके से करेंगे, तो यहाँ पर देखो, आप लोगों को पता होना चाहिए, कि that हम लोग कहां पर काम में लेते हैं, then ह हम लोग कहां पर काम में लेते हैं, और this हम लोग कहां पर काम में लेते हैं, तो that हम लोग वहां पर काम में लेते हैं, तो that हम लोग वहां पर काम में लेते हैं, जहां पर कि जो object है, जिसको कि हम लोग पॉइंट कर रहे हैं, वो हमारे पास नो, वो थोड़ा दूर हो, जैसे कि when I finished my study then I will go for playing football या फिर जो भी आपका हो जिसके अंदर की क्या होता है कि हम time कर रहे हैं यह हो जाएगा उसके बाद तो यहां पर यह दोनों दोनों चीज़े कैंसल होती है बचता है दिस को हम लोग वहां पर यूसमे लेते हैं जहां पर की जो हमारा subject है वो हमारे पास में हो तो यहां पर क्या है कि जो letter है वो आ चुका है और उससे हमें circulate करना है तो इसलिए हमारा जो answer हो जाएगा वो हो जाएगा this और यह इसका correct option हो जाने वाला है then फिर इसके बाद में चलते हैं हम लोग यहां पर question number 6 के अंदर जिसके अंदर के हमसे कहा गया है कि आपको error और correction निकालना है वो यह है कि the company aimed at increasing the authorities in the area frequently visited by the clients तो अब यहां पर मैंने क्या गाता आपको सबसे first में जो identify करना है वो करनी है इसकी work तो जब आप इसकी work देखोगे तो वो क्या है वो है aimed अब aimed के अंदर जब आप देखोगे तो यहां पर यह क्या है यह complete हो चुका है और इसके अंदर हमें क्या कहा जा रहे कि ऐसा हो चु लेकिन अभी यहाँ पर क्या है कि the company aimed at increasing the authority तो मतलब क्या है कि हाँ पर वो चाहती है अभी भी current projection है तो यहाँ पर हम इससे क्या करेंगे aiming आएगा इसका correct answer और simple सा यह समझो कि यहाँ जादा अगर समझ में नहीं आई यह बात तो यह समझो कि यह क्या है यह है past के अंदर हमें इसको किसके अंदर तो हमें इसको convert करना होगा present के अंदर ठीक है समझ रो मेरी बात तो हम इसी simple सा present के अंदर इसे convert कर देंगे देन फिर इसके बाद में आता हमारे पास में हमारा अगला question अगला क्यूशन आपको प्रिपोजिशन का ध्यान रखना है अगला क्यूशन आपकी स्क्रीन के ओपर क्योशन नंबर सेवन आपको एक एक अनलेटिकल रिपोट दी गई है उसका कॉंक्लुजन आपको दिया है जिसके अंदर की कह रहे हैं कि इन दा कॉंक्लुजन दिस स्टेडी एक्सप्लोर्स दे असोशीशन एमोंग दे शॉर्ट स्लिप पैटन एंड ओवर्वेट यंग्स्टर कि यहां पर सिंबल से यंग्स्टर की क्या प्रॉब्लम है उनकी प्रॉब्लम मी है कि एक तो वो कम सोते हैं दूसरा की उनका ओवर्वेट हो रहा है जब कम सोगे तो आपका ओवर्वेट ही होगा क्योंकि आप लोगो वर्क आउट करने का टाइम नहीं मिलेगा इसलिए ओवर्वेट होगा इसका हमारी इससे कोई भी रिलेशन नहीं है लेकिन हमने क्या कहा था कि हमें इसको सिंबल सा चेक कर रहा है तो इसके अंदर आप लोग देखोगे तो वर्व सही भी सही जगा है लिकिन यहाँ पर हमारा प्री पोजिशन है जो की होगा यहां प इसके बात करें एक तो स्लिप पैटन की और ओवर्वेट की तो यहां पर सिंपल सी कहा है दो चीजे होती तो जब कभी भी दो चीजे यह तो हम उसके लिए उसमें लेते हैं बिट वी बीडवीन और आप लोग कमेंट करो इसकी फुल स्पैलिंग अगर आपको आती होगी ब मेरे पास में आ करके भावुक हो गया था तो अब इसके अंदर कहा गया है कि the experience of nursing and insert but left me grateful for knowing the importance of being kind and compensate to all the creatures तो भी जो भी एक जैसे की बर्ट थी वो hurt हो गए थी तो उसको nursing करके उसकी help करके जो मेरे दिल को satisfaction मिला ना वो कहीं पे भी नहीं मिल सकता जैसे कि मेरे को satisfaction मिलता है इक रात पहले आपको आथा था किया कल पे पर है फिर आते हो ऐसी वीडियो देख तो जिससे मजा आता है और जिसमें आपको knowledge मिलता है तो इसलिए subscribe कर लेना चाहिए तो अब यहां पर हमें क्या है ध्यान से देखो अब इसके अंदर क्या हो रहा है कि वह यहां पर क्या वो तो जब कभी भी continuous action हो तो हम लोग उसके लिए क्या use में लेते हैं वो use में लेते हैं हम लोग यहां पर उसके लिए लेंगे feeling इसका एकदम से correct होगा लेकिन आपके doubt आएगा कि भाया एवाला option तो सही होगा एक बार बी वाला भी बता दो इसके अंदर having felt का मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि वो काम हो चुका ठीक है वो काम हो चुका और उसके बाद में नया काम स्टार्ट होने वाला है तो वहां पर हम लोग क्या use में लेते हैं having felt फिर इसके बाद में next आते हमार पास में question number 9 जिसकंदर के आप लोगों को कहा गया है कि आपको report करना है dialogue दो यहां पर आपको थोड़ा साब की help करने के लिए थोड़ा से लिक की दे दिया वो यह है कि the vendor greeted his customer respectfully and mentioned that he was pleased to see him and the customer answered in affirmative and explained that अब हमें यह जो sentence इसको पूराक पूरा complete करना है तो देखो यहां पे अब हम किस किस चीज को change करेंगे तो सबसे पहले जो हमारा last month है ना उसको हमें convert करना होगा देखो अब मैं हर एक बात आप लोगों किसके अंदर बताने वाला हूँ last month जो है उसको हम लोग कभी भी जैसे कि tomorrow होता है तो हम लोग उसको बोलता है the day after tomorrow तो last month है तो हम लोग इसको बोलेंगे the नहीं लगाएंगे इसके आगे हम लोग इसको लगाएंगे previous month ठ इसको हम लोग इसके अंदर करने वाले इसको हम लोग करेंगे यहां पर that में convert और इसके लाव यहां पर कुछ भी नहीं है सिंपल्स हम लोग जो पास्ट में करते हैं जैसे कि हैव को हम लोग इसके अंदर कर देंगे वो कर देंगे head के अंदर और इसके लाव इसके अंदर तो रिसे के साथ में हमारी grammar complete होते हैं लेकिन दो question additional है जो कि माल हो कि आपको क्योशन नहीं आया तो आप लोग वो कर सकते हो तो यहां पर यह है question number 10 में हमें कहा गया है कि आपको fill in the blank करना है आप पर कहा गया कि congratulations change makers the regional competition awards have been announced and our school music club won the prize ठीक है वो recent वाला होता है तो उस case के अंदर हम लोग क्या use में लेते हैं वहाँ पर हम लोग use में लेते हैं has और have और उसके साथ में हम लोग लेते हैं verb की first form so हम लोग यहां पर has जो है उसको use में लेते हैं singular के साथ में और फिर उसके बाद में जो हमारा have है इसको हम लोग लेते हैं प्लुरल के सात में तो अब यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर क्या है? वो है singular, तो इसलिए हम लोग यहां पर क्या यूज में लेगे? वो लेगे हैस, तो यहाँ पर आजेगा हैस वान्स तो यह हो गए इसका एक दम से correct answer then फिर इसके बाद में चलते हम लोकिशना number 11 के ओपर जिसके अंदर के आप लोग एक point दियो जिसको के complete करना है इसमें ये है कि the river runs through the winds कि भाई या जो river है वो winds के थू जाते क्योंकि point जो होता है वो हमेशे उट पटांगी बाते करता है और इसके अंदर कहा कि the trees and mountains your name ठीक है अब यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर आप बोलोगे will call आएगा call आएगा head called आएगा या फिर calls आएगा तो यहाँ पर simple से देखो कि यह क्या है tree है और mountain है तो यह क्या होगा यह होगा plural तो plural के साथ में हम लोग क्या यूज में लेंगे मैंने अभी बताया था कि हम लोग base form यूज में लेते हैं तो इसलिए हमारे जो answer हो जाएगा call क्योंकि यह जो point है हमेशे बात याद रखना कि point जो होती है वो लिखी जाती है present के अंदर तो इसलिए हमारे पास मे जो correct answer रहने वाला है वो रहने वाला B option तो इसको lock कर दिया जाए चला जाए next question के ओपर जो कि हमारे question number 12 होगा इसमें हमसे कहा कि है कि आप लोगों को simple सा इसको convert करना है अब मैं आप लोगों को इसको बता हूँ अब और आप लोगों को इसका answer comment करना होगा दिखतें कि कितने student को यह वाली बात अभी तक समझ मैं last location एकदम से सही होना चाहिए वो यह है कि the passengers will not reach the airport in order to avoid a fine equivalent to 5% of basic fare तो यहाँ पर देखो मैंने आपको क्या समझाय था वो समझाय था कि will हम लोग कहां पर use में लेते हैं जहां पर कि हम एना हमारा opinion देना होता है वहां पर compulsory नहीं होता ल तो will हम लोग यहां पर use में नहीं लेंगे तो हम लोग क्या use में लेंगे यहां पर हम लोग लेंगे should क्योंकि ये एक तरीके का क्या है वो है order जो कि आपको मानना ही होगा तो इसलिए हमारे पास में जो correct answer रहने वाला है वो रहने वाला है should error होगी हमारे पास में will और इसका correction होगी हमारे पास में then फिर इसके बाद में आता है हमारे पास में अगला question जो कि आप लोगों को exam के अंदर बहुत ही ज़ादा help करेगा क्यूंकि मैं आप लोगों को इसके अंदर बताने वाला हूँ ऐसे tricks जिसके वज़े से आपको examiner full marks देने वाला हूँ तो यह question है हमारा question के अंदर कहा किया है कि आप जो भी हो आप लोगों को है न simple सा इसमें ध्यान ही नहीं देना यह सब बक्वास जो भी यहां पर लिखा हो हो आप पढ़ ले न मैं आप लोगों को important बाते बताता हूँ जिससे कि आपको exam के अंदर number मिले तो सबसे पहले आप लोगों को इसके अंदर क्या लिखना होगा सबसे पहले यहां पर आप लोगों का आएगा sender address जो की होगा आपका क्योंकि आप क्या कर रहो इसको send कर रहो जो कि आपको question के अंदर दिया होगा अगर नहीं दिया हो तो आप लोगों को कुछ भी अपने मन से बना करके लिख देना है रियल नहीं लिखना जैसे कि आप ABC स्टेट लिख सकते हो, डैली लिख सकते हो ऐसा कुछ भी आप रेंडमली लिख सकते हो दैन फिर इसके बाद में आपको एक लाइन का सबसे पहले उनका नाम फिर उनका एड्रेस फिर उसके बाद में हुआ का जो भी सीटी कोड है जिप कोड है वह आप लोग इसके अंदर लिखोगी तीन चीजे लिखने होते हैं अगर नहीं पदर आप रेंडमली खुछ भी लिख सकते हैं इसके लिए माक्स डेड़क नहीं होते हैं अब ध्यान से सुनों कि आप लोगों को ओपनिंग किस तरीके से करनी एक तो सबसे इंपोर्टेंट होती ओपनिंग और दूसरी होती ग्लोजिंग अगर यह दोनों सही डंग से कर दी तो बाकी के लेटर में आप कुछ भी लिख से इतना ज्यादा इंपोर्टेंस नहीं होता मतलब सिंपल्स आपको लिखने का रीजन क्या था तो यहां पर आपने रीजन बता दे कि मैं इसका सॉलुशन आपको किस तरीके से दूंगा तो जैसे इसको पढ़ेगा वो तो इसको लगेगा है यहार इस लेटर को मेरो को पूरा पढ़ना ची बाद मैं का कि कि I believe that forming a ecological club and appointing eco-minester in our city can be aid to this endeavor कि यह यह जो आप लोग मैं आपको बता रहा हूं तो इससे क्या होगा कि हमारी environment को बहुत ही जादा help मिले कि हमारी city के अंदर हमें ऐसे लोगों की बहुत जादा जरूरा है तो इसके बाद में इसकी closing line देखना वो बहुत ही जादा important रही व हमेशन बात या दखना कि आप कभी भी उनको order नहीं करो कि आप लास्ट के अंदर लिख होगे कि मैं मेरी request है कि आप इसको एचसोनेस जितना जल्दी हो सके उसको कर सागे तो आपको यहां पर help चीए तो आप उसके अंदर कह रही हो कि आप मेरी suggestion को मानिये और जादा जितन जल्दी हो सके उतना जल्दी आप इस काम को स्टार्ट केजिए अब exactly ऐसा नहीं होगा क्योंकि यह जो पूरी पूरी लैंग्विज है bookish language कभी भी bookish language के full marks नहीं मिलते हमेशा जो आप लोग इंसान हो तो इंसान बनकर कि ही अपने express लिखा करो गलत होता है जाद जाद उसक कि अलाओ कुछ भी नहीं होता लेकिन जो इंसानी लेंग्विज होती बहुत जदा अच्छी होती है और एक और बात हर इका सोचने का तरीका अलग-अलग होता है इसलिए सभी के आंसर्स अलग-अलग होते हैं दैन फिर हमेशा बात याद रखना कि एक आप लोगों को कराते हैं आपना नाम लिखाते हैं जो कि हमें नहीं करना है तो यहां पर आपको दियागा कि आप उसका पूरक पर अड्रस दिया वह जो कि आपको ध्यान में रखना है देन फिर इसके बाद में कहा गया है कि यू बिलिव दैट लैंग्विज कैन हेल्प अब ब्रिज लग में राजस्थान के अदर बेसिकली कौनसी बासा होती है उती है मारवाडी मारवाड़ी के अंदर कि जैसे कि जब बच्छा पैदा होता है वो क्या होता है कि एक से डाएट साल के अंदर वह ठीक ठाक सा बोलने लग जाता है मतलब कुछ भी चीज़ेसे सीखने लग जा कि अब मैं अगर मान लो कि इदियार other state के अंदर हूँ और मान लो कि मैं हूँ करना टक में ठीक है अब करना टक के अंदर other language है लेकिन यहाँ पर क्या है कि अगर मैं को वहाँ पर कोई मेरी language वाला आदमी मिलेगा तो एक तरीके सम दोनों की unity अच्छ होगी हम लोग अच्छे स में हमारा आ जाएगा यहाँ पर receiver अब डेट फिर उसके बाद में हाँ पर जो receiver address है वो फिर इसके बाद में subject subject यह कि introduction of the online regional language learning program आप लोग का suggestion रहेगा कि sir यह मेरा suggestion है कि आप लोग इसको इस तरीके से करते हो तो आप इसको start करेंगे dear sir as someone who believes that the language can help abridge regional divides and promote unity तो आपने सबसे आपर देखो क्या starting करें इसके इसके इस तरीके से हुई है कि मैं एक ऐसा आत्मी हूँ जो कि यह मानता हूँ कि जो regional language है उनसे की unity को promotion मिल्दा मलब unity promote होती है and I am writing to suggest the introduction of an online regional language learning program in our city to help recently relocated residents of all the ages establish a healthy raptor with the local resident and promote mutual understanding अब इसके अंदर देखो आपको इसमें जादा कुछ भी नहीं दिया है तो आपने हाप पर अपने दिमाग से बनाया है कि आपके जो state है उसके अंदर जो दूसरे resident है उनको help मिले तो इसलिए regional language आप organize करना चाहते हो यह आपका suggestion आपने पहले paragraph में बता दिया कि आप क्यों इसको लिख रहे हूँ आपको क्या motive है और किस तरीके से इसका solution आपको मिलने वाल है फिर इसके बाद में इसकी closing line वही रहेगी कि आपको इन से request करने होगी कि I hope that publishing of this letter in columns of your daily shell earth the community to support the program for this potential to bring the people together and promote the language proficiency and foster in a sense of brotherhood तो सिंपल्स आपने यहाँ पर कहा है कि यह जो मेरा concern इसको अगर आप अपने paper के अंदर publish करोगे तो इससे जो committee है उसको काफे जादा help लेगी तो आप क्या कर रहे हो यहाँ पर एक तरीके से आप उनको बता रहे हो कि आपको यह ऐसा क्यों करना चीए ठीक है तो यह सब च student council election given blow is her character जैसे कि उसका नीचे दिया गए कि वो किस तरीके की है अब देखो यहाँ पर क्या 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 करेक्टर उसके बारे में बताया गया है कि is average and academic performer की मतलब ठीक ठाक है पढ़ने में जादा पढ़ने में ध्यान नहीं है लेकिन maintains the discipline and study routine लेकिन उसका discipline and study routine वो maintain रख फिर उसके बाद में believe in all and all for all मलब उसका मानना यह है कि सभी को सभी की मदद करनी चाहिए और हर एक के लिए हर को यह अवलिबल होना चाहिए and help sir peer in the difficulties academic and personal simplicity वो जो भी अपने दोस्त होते हैं कालिक्स होते हो उनकी काफी सद हेल्प करती academic level पर non academic पर personal पर फिर उसके बाद में इस less impulsive but highly sensitive वो बहुत ही जादा sensitive है उसको अगर कुछ भी कह दोगे तो रोने लग जाएगी ऐसा कुछ होते है लड़कियों का अब देखो यहां पर लेकर कुछ भी मत जज मत करना लेकिन by the way हमने यही देखा है कि लड़किया रो जाते लड़के नहीं रोते जो के एकदम स करके लिखना है और यहां पर दो चीजे दी गई है कि या तो आप उसको support करो या फिर आप उसके against में जाओ आप इन दोनों में से कोई सा भी करते हो आपको इसकी choice दी गई है तो अब हम लोग एक बार support वाला देख लेते फिर इसके बाद में against वाला तो आप खुझ से तो simple सा जब कभी आप किसी को support करना चाहते है तो आप तो सबसे पहले line तो यही लिख देना कि भाईया मैं इसको support इसलिए करना चाहते हूं क्योंकि जो भी एक quality होनी चीए वो सब qualities इसके अंदर है हर discipline, study, routine and hard work ethics indicates her ability to prioritize and manage the time efficiently तो सबसे पहले आपने हाप पर point यह लिखा है कि यह जो इसका study करने का routine है और यह जो hard work करती है इसके वज़े से क्या होता है कि अपने काम को मतलब prioritize कर पाती है और अपनी जो time हो इसको efficiently manage करवाती है यह सबसे study करवाती है, काम भी करवाती है and is less impulsive but sensitive focuses on the excellent outcome of her task assigned to her demonstrating and decision making skills तो यहाँ पर simple सही यह बता रहा है कि वो sensitive तो है लेकिन वो अपने जो goal से उनके उपर focus करती है वो यह focus करती कि उसको जो outcome हो बहुत ही जादा आच्छे हो तो यह यहाँ पर दिखाता है कि वो एक बहुत ही जादा उसकी good decision making skill से जिस वज़े से हो पाता है and additionally her willingness to keep peers in academic and personal तो आप simple सहा लास्ट केंदरी कहना चाहते हो कि lastly मैं एक बात और कहना चाहूंगा additionally कि वो जो help करती है लोगों की जिस वज़े से उसको जरूर से captain बना चाहिए यह सब बात है फिर इसके बात में आता है कि difficulties highlights are empathic and caring nature and furthermore treasuring beliefs one for all and all for one यह जो policy आपको इसको जरूर से लिखना है जिसे कि कोई वे अगर आपको important बात दी गई हो तो आपको इसको जरूर से वहां पर highlight करना है then फिर इसके बात में आपर last जो sentence है वो यहां पर रहेगा कि आप लोग इन reasons के वज़े से उसको करना चाहते हो तो for these reasons I believe she has the potential to be a good school captain and I support her candidature अलब के symbols अभी है वो जो candidate है उसको मैं इन ही reasons के वज़ा से support करना चाहता हूं दो बात है हमेशे आदटना एक तो opening line और closing line और जब भी opening करो तो आपको इस तरीके से वही line है पहले लिखने जिनका कि आपको 100% sure हो की वो सब चीजे सही हो अब देखो इसके बाद ने इसका second part दिया गया है जो की 5B है अब की बार जितनी भी आप लोगों को questions दिये गये हैं वो इस तरीके से दिये गये हैं कि आप लोगों को इनको analyze करना है support करना है और इनका against के अंदर जाना है तो अब इसी तरीके से हमारा ये वाला question है इसके अंदर हमसे कहा गये कि as a captain of the school cultural club you have been asked to study the given intent provided by the tour organization vendor कि आपको symbol साथ जो vendor है उसने आपको ये सब दिया है कि या ये हमारा tour plan है तो उसको लेकर आपको सब चीजे बताने है और इसका बुरगपुर आपको analysis दिया गये है कि 22 November क ये होगा कितना time लगेगा तो ये सब आपको data given है तो अब हम लोग इसको start करते हैं यहाँ पर हम लोग इसके starting इस तरीके से करेंगी a thorough analysis of and the interior provided by the tour organization vendor reveals that the tour purpose should be accepted simple सा पहले आपने जैसे कि पहले वाले sentence के अंदर हमने कहा था कि इसके जो nature है इसके जो character traits है उसको देखकर कि हम बोलते हैं कि इसको accept किया जाना चाहिए तो उसी तरीके से आप इसके अंदर भी पहले line यही लिखोगे कि भाया इनों ने जो हमें provide किया गया है उसके according हम लोग यह कहना चाहते है कि इसको जरूर से ही accept करना चाहिए इन फिर इसके बाद में next ही है कि it is and the well planned and includes an array of and the educational activities for the student इसके बाद में आगे लिखाओ है कि the inclusion of and the visit to and the भारत garden और फिर उसके बाद में कहां कहां पर यह जाने वाले तो वो सब चीज आपको यहां पर लिखनी है और इसके अंदर आपको एक चीज और ज़रूर से include करनी है जैसे कि आप कोई भी data गर लिखो जैसे कि आप data लिख र के अंदर जैसे वो literature हो grammar हो writing हो आपको इसके अंदर ज़रूर से इसको इंग्लूड करना जी और इसके बाद में यह सबाप लोग इसको पढ़ सकते हो लेकिन इसका जो लास्ट वाला है वो बहुत ही जाद इस closing line बहुत साथ important है वो इस तरीके से रहने वाली है हमारी कि the complimentary staff provided for the every 20 students further adds to the security to the student therefore the tour proposal for the educational trip should be approved और आपका कहना यह है कि भाया यहाँ पर complimentary staff रहे कर 20 students के लिए उनकी security का पूरक पूरा इंतजाम रखा जाएगा और इसलिया यह जो परपोसल इसको एक्सेप्ट किया जाना चाहिए बड़ा ही simple है दो चर में आप लोगो प्रैक्टिस भी करवाऊंगा तो वो वीडियो आपको कैसे बता लगेंगी subscribe करके ठीक है अब आता है हमारा reading section अब देखिए reading section के अंदर यह बास जिरूरी नहीं होते कि आपको हर एक word का मतलब पता हो अगर आपको कुछ words का मतलब भी for the simpler pieces and intermittent frustrations with more complex words अब देखो आपने एक ही लाइन में आपको इसका मतलब समझाता हूं वो यह है कि इसके अंदर as a high school student आपकी इतनी जादा भी आपने development हुई नहीं है आप इतनी जादा चीजों कुछ जानते नहीं हो तो आप लोगों के लिए point पढ़ना एक roller coaster ride हो सकती है जाता है जैसे कि simpler जो चीजें जिनको कि हम लोग अराम से बता सकते लेकिन उनको बड़ा चड़ा करके बताना और उसे के साथ में इससे क्या होता है कि frustration आती है रुक रुक का frustration आती है समझ में नहीं आता था और frustrated हम होने लग जाते है तो यह poetry को लेकर के अब जैसे कि इसके के अंदर बोलूँगा तो आप समझ जाओगे लेकिन अगर मैं जर्मन लेंग्वेज के अंदर बोलूँगा आप नहीं समझ भावगे तो उसी तरीकी से यहां पर भी हो रहा है कि जो point है वो चाहते है कि आप उसकी वही बात समझो जो कि वो कहना चाह रहा हूँ तो तुक्का मारा ना तो फिर देख लेना अच्छी बात नहीं होगी कमेंट करके बताना कि भाई या हमारा आंसर A है B है C है या फिर D है जिसका भी सही होगा उसको मेरी तरफ से एक हार्ट मिलेगा लेकिन मैं उससे पहले आप लोगों को बता देता हूँ सिंबल जाए सका सार ये है कि हमारी जो पोईम होती है उनको पढ़ना एक आम आदमी के लायक बात नहीं होती क्योंकि इसके लिए क्या होता है आपको इसका समझना होता है कि भाई ये चीज ऐसी है तो क्यों है आपको intellectually खुद से question करने होता है आपको उसको बहुत ही साथा detail जिल गंदर उस चीज को समझना होता है तो अब उसी के बिसेस के उपर आपको बताना है कि यहां पर जो हमारा ओथर है वो क्या बोलता है पोईटरी को लेकर के अगर आप इसको पढ़ोगे थोरली पढ़ा होगा तो आप लोगों के में से अगर आप बस और बस इस परग्राफ को पढ़ करके आए होंगे तो क्योंकि आपने पहले में देख लिए कि भाईया जो उसको फ्रस्टेटिंग लगते तो फ्रस्टेटिंग इसका अंसर होगा लेकिन ऐसा नहीं है जब आप इसको थोड़ा से नीचे पढ़ोगे तो आपको पता लगेगा कि इसका अंसर क्या है ठीक है अब देखते कि इतने स्टोडेंट इसका सही आंसर देते है फिर इसके बाद में अगला क्योशन जो की बहुत ही साथ एक क्रिटिकल क्योशन है भाईया मेरे को तो समझ भी निया है कि क्यों दिया इसके अंदर इसमें पूछा गया है कि solving a riddle what was intended then playing a pseudo को is a better option when to lead ponder its obscurity was a goal तो भाईया simple से इसका कहना ये है कि अगर हमसे puzzle नहीं solve करवानी थी तो इससे अच्छा तो हम लोग ये करते poetry की पढ़नी के बज़े हम pseudo को खेल लेते भाईया अगर आप लोगों को हमें अगर ये ही goal था तो इससे अच्छा तो हम ये ही खेल लेते ये बात है इसके कहने का तो आप यहाँ पर देखो जब कभी भी हम किसी को कुछ भी बोलते हैं जैसे कि आपकी मम्मी आपको tone मारते होंगे है न बहुत बार कि तो वो जो tone होता है न वो क्या होता है वो सर्केस्टिक होता है तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि यहाँ पर simple सा क्या कर रहा है जो author है वो poet जो लिखने वाला है उसको criticize कर रहा है कि भाया अगर यही तेरा मक्साद था तो इससे अचा था हम लोग सूडू को खेल लेते न तो यह क्या है यह है यह tone है सर्केस्टिक अब इसके अंदर अगर मैं आपको यह पढ़कर के समझाओंगा तो यह बेवकुफी होगी बेवकुफी इसलिए होगी क्योंकि हर एक स्ट्रेटन का लिखने का आंसर का तरीका अलग होता है अब इसमें इनोंने क्या लिखा है कि यह जो हमारा जो पॉइट होते हैं जो कि लिखते हैं इनको तो इनको इतनी साथा कॉंपलेक्स बनाने के क्या ज़रूरत है तो वही ऑथर इसके अंदर बात कह रहा है फिर उसके बाद में यह बात जरूर से हो सकती है कि जो हमारे पॉइट हैं वो जान बूच करके ऐसे वर्ट लाते हैं जिससे कि हम लोग उनको समझ ना पाएं और हम में उसके अंदर डिफिकल्टी हो तो यहां पर क्या कर रहे हैं पूरक पूरा सर्केस्टिक टोन ने दो इसके आंसर दिये में ह तो हमारे जो मैक्सिमम सही आंसर है वो है यह सर्केस्टिक टोन वाला देन फिर इसके बाद में हमारे पास में अगला क्योशन आते हैं जिसके अंदर की हमें कहा गया है कि आपको इसको कम्प्लीट करना है सेंटेंस को अब यह आप कैसे इसको आंसर करोगे इसमें कहा गया है कि भाईया ऊपर कूदना नीचे कूदना खुशी के साथ में यह कैसे हो सकता है तो जब कभी आप पोईटरी पढ़ते होंगे तो उसके अंदर कुछ को जैसे वर्ट होते जिनको किया न आपको इना रोलर कोस्टर होता आपको गूस बंस उन से आने लग जाते तो वही यहां पर है कि ऐसे वर्ट जिनको कि हम लोग आसाने से रिलेट कर पा है और वह एक रिदम बे बज़े तो उन से गून जाती है महल रहे यार क्या बोला मैंने कि जब कभी वो rhythm के अंदर गुंजते हैं तो उससे हमें goose bumps आते हैं तो अब यहां पर यहां आता है कि इसको हम लोग इस तरीके से करेंगे वो यह है कि इसे कि जो reader की understanding है वो बढ़ पाती है जब कभी भी आप ऐसा करते हो कि उसकी emotions को अगर आप trigger कर बाते हो तो उसकी समझने की शक्ती ज़ादा बढ़ती है और उसे के साथ में intensity of the emotion है उससे उसकी poetry जा पाती फिर इसके बाद में इसका fourth question है जिसके अंदर कि यहां में antonyms निकालने है तो मैं आप लोगों को इनमें इसके मतलब बता देता हूं जिससे के आप लोगों को कोई भी देकत ना हो ठीक है तो मैंने आप पर लिख रहा काया आप लोगों के लिए क्योंकि ये words के meaning आपको जाना बहुत जादा ज़रूरी है सबसे first है कि interviewing और off-putting interviewing का मतलब होता है curious करना आपको curiosity होती है कि ये चीज़े कैसे होती है जैसे कि space को लेकर के होती है मेरे को बहुत जादा होती है एक तो horror चीज़े को लेकर की horror जो कहानी होती है उनको लेकर के space को लेकर के और चीज़े कैसे काम करती है इन कीज को लेगर कि मैं न हर किसी से कुछ भी पूछने लग जाता हूं और फिर उसके बाद में off-putting का मतलब होता है बोर कर देना जैसे कि आपके जो siblings होते होंगे वो आपको बोर करते हैं छोटे बच्चे उसी तरीके से बोर कर देना अब इसके अंदर जो second point है second वाला यह है कि deciphering और interpreting जैसे कि मैंने अपको इसके इंदर बताया था decifer का मतलब ही होता है कि वो मतलब समझना जो वो समझाना चाह रहा है और interpretating का मतलब भी होता है वही समझना जो हम खुद से समझना चाह रहे हैं तो यह एकदम से एक जैसी बात है ज्यादा उसके अंदर antonym नहीं है इसके बाद में appreciate और applaud appreciate का मतलब होता है तारीफ करना और applaud का मतलब होता है वो भी appreciation ही होता है एक तरीके का लेकिन आप पर आता है simple और challenging ये इसका एकदम से correct answer हो गया है हमारे पास में simple और एक तरीके का है वो है complex तो इसलिए हमारे तो correct answer रहने वाले है वो रहने वाले frustrating होती है वो complex words को क्यों उसमें लेता है इस अच्छा तो वह आसान हमें दे सकता था हमें सुड को खेल लेना चाहिए ये करने लगया लेकिन अब उसका दोगलापन देखो वो ये बोल रहे है कि ठीक है point है न वो ठीक करता है ठीक तरीकी point लिखता है तो ये क्या होगी ये होगी है उसका दोगलापन वो इसको समझ ही नहीं देना चाहता कि हम क्या करना चाहरे है ठीक है ये समझ है मेरे बात और फिर इसके बात में हापर simple सा ये है कि हापर the author acknowledged that the weird points can be off-boarding but also appreciate their uniqueness and the challenges they present to readers simple सा उसका मानना ये है कि कुछ ऐसी weird points होती है जिनको पढ़ने में बहुत ही जादा मजा आता है और कुछ-कुछ होती है जो कि challenging भी होती है जिससे कि क्या होता है कि उनकी uniqueness होती है अब याद है मेरे को point वो ये थी हरीवांच डायर बच्चन जी की poem ये थी कि लहरों से डर कर कभी नो का पार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती ठीक है तो इसी तरीके से ये poem है लेकिन ये छटा क्योशन फीट से दिमाग खराब कर रहा है वो ये है कि based on the reading of the passes examine in about 40 words how studying a poet can be exploring a new city अब मेर को इस क्योशन का मतलब जादतर समझ में नहीं आया है तो simple सा मैं आप लों को बूल रहा हूं तो अब इसका answer देखो किस तरीके इसका answer यह है कि just as exploring a new city requires an open mind and willingness to embarrass the unaccepted and studying a point requires an openness to the different style and approaches a willingness to be challenged and surprise what you find अब देखो इसके अंदर क्या है इसके अंदर बात यह है कि जैसे कि जब कभी आवे एक नई city explore करने के लिए जाते है वहाँ पर आपको अपना mind open रखना होता है आप challenges के लिए ready होने चाहिए कि आपको क्या क्या challenges वहाँ पर देखने को बेलेंगी सबसे पहले आपको language आपको food वहाँ का अच्छा नहीं लगेगा आपको वहाँ के लोगों से बात करने में दिक्कत होने वाली है तो यही बात है यही point के अंदर भी कहा गया है तो इसी तरीके से आपको इस point से सोच रहा ह और point का क्या relation हो सकता है तो वह यही relation की बात कर रहा था so अब हम लोग आ चुके है English के सबसे बड़े part के उपर जो की है हमारा literature को ले करके अब देखो literature को ले करके मैं आपको एक छोटी सी suggestion देना चाहूंगा कि आपको literature को अगर अच्छा करना है तो आप start करो अपने long answer को read क को जितना जाधा हूसका उतनी जाधा long answer को read करो और उसमें से identify करो आप keywords को रहाए जब आप keywords को क्या करो तो उन keywords को क्या करना है अपने short answer के अदर बी यूज करना है, वेरी short answer के अंदर भी यूज करना और несssä करना है और long answer के इन तर उनको use लीज करना है अब हम लोग इसको start करते हैं अब जैसे कि ये वाला जो 6th है इसके अंदर आपको एक simple चा पैरा दिया होता है ये आपको एक पैरा गीवन है जो कि आपकी book से है जो कि है हमारा the making of scientists अब इससे related आपके पास में question है अगर आप इसको पढ़ना चाहो तो पढ़ लो अगर आप सीधा questions करना चाहतों तो वो भी आप लोग कर सकते हैं तो ये आपके पास में choice रहते हैं और इसमें से आपको एक करना होते है दो chapter आपको given रहते हैं ये 5 नंबर कर रहते हैं MCQ भी रहते हैं इसके अंदर 1 mark का भी रहता है और एक साथ short answer भी रहता है जो कि 2 marks कर रहता है तो आप इसको read करके कर सकते हैं मैं आपको बताता हूं वो है 7th के अंदर point 3 वाला क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे students को problem होती है अब इसके अंदर आपको point दीगी है कि when the speaker says that ice could be so अब हमारे पास में आता है इसका question number first जो की है हमारा fill in the blank जिसके अंदर की कहा गया कि when the speaker says that ice could also bring about the end of the world he refers to and फिर इसके बाद में आप next जो आता है वो आती है हमारी poetry अब देखो यार poetry को लेकर के न बहुत सारे student को क्या होते है इसके अंदर doubt होते है poem को लेकर की भाई हम poem के अंदर कैसे अच्छा कर पाएंगे तो मैं आपको एक suggestion देता हूँ वो यह है कि आप लोगों को इसका explanation पढ़ना चाहिए explanation अगर आप पढ़ो के ना इंदी के लिए है similarly English के लिए इंदोनों के अंदर अच्छा score करना है poem के लिए specially आपको जाद से जाद इनके explanation को पढ़ना होगा तो अब हम लोग इसके first question की तरफ चलते हैं जो की है हमार question number first जिसके अंदर की कहा किया है fill in the blank है यह यहाँ पर कहा कि when the speaker says that ice could also bring the end of the world he refers यहाँ पर जब यह कह रहा है कि यह जो हमारी दुनिया है इसका अंत आ सकता है तो यहाँ पर वो क्या कहना चाहरा simple size के अंदर आप यह कह सकते हो कि यहाँ पर जो हमारा point है वो बहुत ही जादे एक तरीके से hate है उसके अंदर hatred है वो इसको ले करके उसको बहुत जादा hate है आइस को ले करके कि यह सब destruction world का होना ही नहीं चाहिए then फिर इसके बाद में आपर next आता है कि what does the speaker alignments with those who favor ice suggest तो अब हम लोग इसका answer देख लेते इसका answer इस तरीकी से रहने वाल है कि तो यहां पर उसका कहना यह है कि आइस को जो भी favor करते हैं वो लोग होते जिन्होंने destructive consequences देख लिए होते हैं emotionally जिनको support नहीं मिल था जिनको लोग आसपास के जिसे कि उनकी गलती हो जाती है उनको कोई support करने वाला नहीं होता emotionally बहुत ही जादा होते हैं तो ऐसे लोगों को लेकर के यहां पर हमारा जो point है वो कहना चाह रहा है then which of the following best describe the speaker's attitude towards the destruction caused by ice तो यहां पर यह जो ice है इसको लेकर के कहसा है so अब इसका answer क्या होगा तो देखो इसका answer आप लोग को मिले के इसी point केंदे जिसके अंदर के to say that the destruction of our ice is also great तो यहां पर great बोल रहा है तो मालब एक तरीके से उसको appreciate कर रहे respectfully उसको बोल रहा है तो यहां पर क्या इसका answer होगा वो होगा indifferent जो की एकदम से गलत है fearful वो भी गलत है dimensive वो भी गलत है लेकि respectful इसका एकदम से सही है दी उसका सही रहने वाला है और फिर उसके बाद में आते कि comment on the point use of a language in this line तो यहां पर इसका answer यह रहेगा कि the language used in this line is simple and straightforward अगर आप इतना लिखते हो तो इसका एक mark है फिर आगे आप इसको explain कर सकते हो जो भी आप अपनी language में करना जाओ तो यह है कि हाँ पर the word and the phrase are easy to understand and the poem is written in a very simple language वही बात को फिर से लिखे दिया लेकिन उसका marks ज्यादा मिल जाता है फिर इसके बाद में आपर पास में यह हैं questions अगर मैं आपको यह questions पढ़गे रहे बताऊंगा तो मिलते हैं आप लोग इस नेक्स वीडियो के अंदर make sure कि आप इस वीडियो को जरूर से लाइक करो और subscribe बटन को तोड़ दो और अपने दोस्तों के साथ में से जरूर से शेयर करना